तो exercise one point two question number one क्या है, express each number as product of its prime. यानी सारे नंबर को क्या करना है, जो भी नंबर दिए हैं उसको हमें उसके प्राइम प्रोडक्ट्स में करना है। ओके, तो देखिए सबसे पहले क्या है वन फोर्टी। तो वन फोर्टी को हम उसके प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स में कैसे लिखेंगे, तो ये जो बचपन में हम एल सी एम निकालने की जो मेथड यूज़ करते थे वही सेम मेथड यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो ये टू से डिविजिबल होगा, तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ज़ीरो का ज़ीरो, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बचा, टू फाइव ज़ा टेन। ओके, अब थ्री से ये डिवाइड नहीं होगा क्योंकि थ्री प्लस फाइव आठ होता है, आठ थ्री से डिविजिबल नहीं होता। जो थ्री के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर क्या है, फाइव। ओके, तो फाइव से डिवाइड करेंगे, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, और जो लास्ट फिर क्या आएगा, सेवन वन ज़ा सेवन, यानी कि ये ख़त्म हो गया। तो वन फोर्टी का आंसर आया है two into two into five into seven. Okay, ये प्राइम फैक्टराइजेशन, ये टू दो बार है इसलिए टू का पावर टू, यानी two square into five into seven. Okay, तो ये हुआ इसका आंसर। ठीक है, चलिए वन फिफ्टी सिक्स को करते हैं। प्राइम फैक्टर, प्राइम जो प्राइम नंबर होते हैं, प्राइम नंबर क्या होते हैं, ऐसे नंबर जो वन के टेबल में आए और सिर्फ खुद के ही टेबल में आए, वन और सिर्फ खुद के टेबल में आए, है ना, उसके अलावा बाकी के कोई टेबल में प्राइम नंबर आते नहीं है। ओके, जैसे कि सेवन खुद के टेबल में आता है और वन के टेबल में ही आता है, बाकी किसी के टेबल में नहीं आता। वैसे भी टू फाइव सेवन भी वैसे ही है। ओके, चलिए तो अब देखिए वन फिफ्टी सिक्स जो लास्ट डिजिट इवन नंबर है इसीलिए ये टू से डिविजिबल होगा। टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन बचा, टू एट ज़ा सिक्सटीन। अगेन आठ जो है वो टू से डिविजिबल है, यानी पूरा नंबर भी टू से डिविजिबल होगा। तो टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बचा, टू नाइन ज़ा एटीन। चलिए अब ऑड नंबर आ गया लास्ट डिजिट, यानी टू से डिविजिबल नहीं होगा। थ्री से डिविजिबल है कि नहीं कैसे चेक करते हैं, तो ये दोनों नंबर को ऐड कर देंगे। थ्री नाइन प्लस थ्री क्या होगा, ट्वेल्व होगा। ट्वेल्व थ्री से डिविजिबल है तो थर्टी नाइन भी थ्री से डिविजिबल है। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब थर्टीन खुद ही प्राइम नंबर है, यानी कि थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। ओके, तो वन फिफ्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन हुआ, तो टू दो बार है तो क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर और थ्री इंटू थर्टीन। ओके, चलिए नेक्स्ट नंबर है थ्री एट टू फाइव। अब जो लास्ट डिजिट है वो ऑड नंबर है, टू से डिवाइड होगा नहीं। थ्री से एक बार चेक कर लेते हैं, थ्री और एट होगा इलेवन, इलेवन प्लस टू थर्टीन, thirteen और फाइव होता है एटीन, यानी ये थ्री से डिवाइड होगा। ओके, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू बचा तो थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। ओके, अगेन टू से चेक, अगेन थ्री से डिविजिबल है कि नहीं चेक कर लेते हैं। One plus two three, three and seven ten, ten और फाइव होता है फिफ्टीन, यानी थ्री से डिवाइड होगा। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, सेवन है, थ्री टू ज़ा सिक्स, वन बचा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। चलिए अब वापस थ्री से चेक करते हैं, फोर और टू होगा सिक्स, सिक्स और फाइव होगा इलेवन, इलेवन थ्री से डिविजिबल नहीं है, यानी four hundred two twenty five भी थ्री से डिविजिबल नहीं है। तो अब देखिए लास्ट डिजिट फाइव है तो ये फाइव से डिविजिबल होगा। फाइव एट ज़ा फोर्टी और टू बचा तो ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, अगेन फाइव से डिविजिबल होगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और सेवनटीन प्राइम नंबर है तो सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन। ओके, तो three thousand eight hundred twenty five का प्राइम फैक्टराइजेशन हुआ, थ्री कितनी बार है, दो बार है तो थ्री स्क्वायर, फाइव भी दो बार है तो फाइव स्क्वायर और सेवनटीन। ठीक है, ये हुआ इसका प्राइम फैक्टराइजेशन। चलिए नेक्स्ट नंबर है हमारा फाइव थाउजेंड फाइव। फाइव और फाइव टेन होता है, यानी ये थ्री से डिविजिबल नहीं है, फाइव से डिविजिबल होगा क्योंकि लास्ट डिजिट क्या है, फाइव है। तो फाइव से डिवाइड करते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फिर जीरो जीरो फाइव वन ज़ा फाइव। ओके, अब जो है वन थाउजेंड वन, अब वन थाउजेंड वन कौन से टेबल में आता है, तो फाइव से डिविजिबल नहीं है, तो फाइव का जो नेक्स्ट प्राइम नंबर है वो है सेवन, तो सेवन से चेक कर लेते हैं, तो सेवन से डिविजिबल है। ओके, ये नंबर सेवन से डिविजिबल है, सेवन वन ज़ा सेवन, थ्री बचा थर्टी, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, टू बचा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो one hundred forty three. Okay, तो अब सेवन से डिवाइड होगा नहीं क्योंकि सेवन टू ज़ा फोर्टीन और थ्री फिर सेवन में नहीं आता है। तो सेवन का जो नेक्स्ट प्राइम नंबर है, सेवन के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर क्या आता है, इलेवन आता है। ओके, क्योंकि एट प्राइम नंबर नहीं है, नाइन भी प्राइम नंबर नहीं है, टेन भी प्राइम नंबर नहीं है, नेक्स्ट प्राइम नंबर है इलेवन। तो इलेवन से चेक कर लेते हैं, इलेवन वन फोर्टी इलेवन जो वन फोर्टी थ्री है वो इलेवन से डिवाइड होगा, तो इलेवन वन ज़ा इलेवन, तो थ्री बचा, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री। ओके, अब थर्टीन खुद ही प्राइम नंबर है तो थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। ओके, तो फाइव थाउजेंड फाइव के प्राइम फैक्टराइजेशन हुए, प्राइम प्रोडक्ट हुए five into seven into eleven into thirteen. ठीक है, चलो लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन वन का, seven thousand four hundred twenty nine. Okay, तो चलिए टू से डिवाइजिबल नहीं है क्योंकि लास्ट डिजिट क्या है, ऑड है। थ्री की बात करें तो ऐड करके देख लेते हैं, सेवन प्लस फोर होगा eleven plus two thirteen plus nine होता है ट्वेंटी टू, यानी थ्री से डिविजिबल भी नहीं है ये नंबर। फाइव से डिविजिबल नहीं है क्योंकि नाइन है, फाइव से डिविजिबल कब होगा, जब लास्ट डिजिट फाइव और जीरो होगा। सेवन से डिवाइड होता है कि नहीं वो हम चेक कर लेते हैं एक बार, सेवन से भी डिवाइड नहीं होगा। ओके, सेवन के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है वो आता है इलेवन, तो इलेवन से डिवाइड करके देख लेते हैं, तो इलेवन से भी डिवाइड नहीं हो रहा है। थर्टीन से डिवाइड करके देख लेते हैं, थर्टीन से भी ये डिवाइड नहीं हो रहा है। थर्टीन के बाद का जो नेक्स्ट प्राइम नंबर है फोर्टीन नहीं आएगा, फिफ्टीन नहीं आएगा, सिक्सटीन नहीं आएगा, सेवनटीन आएगा। तो सेवनटीन से डिवाइड हो रहा है कि नहीं चेक कर लेते हैं। सेवनटीन सेवन ज़ा वन वन नाइन, तो सेवनटीन से डिवाइड हो रहा है, तो seventeen four three seven. Okay, तो फोर थ्री सेवन भी सेवनटीन से डिवाइड होता है कि नहीं वो चेक कर लेते हैं। तो सेवनटीन से डिवाइड नहीं होगा। ओके, तो सेवनटीन के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है वो आता है नाइनटीन। ओके, तो नाइनटीन से डिवाइड करके देख लेते हैं, four three seven two nineteen, तो नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट, फाइव बचा थ्री ज़ा नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन जीरो जीरो, तो नाइनटीन से डिवाइड हो गया है और जो ट्वेंटी थ्री है वो खुद ही प्राइम नंबर है। ओके, तो यहाँ पे देखिए प्राइम फैक्टर बन गए हैं seven thousand four hundred twenty nine के प्राइम फैक्टर हो गए सेवनटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री। ओके, तो ये हो गया है हमारा क्वेश्चन नंबर वन, है ना। तो इस तरह से हमने जो भी कॉम्पोजिट नंबर है उसके प्राइम फैक्टर निकाले। ओके।